ओम शांति। सभी कुमारों का स्वागत है। हम्म, काफ़ी कुमार आने बाकी है, एक फाइनल कॉल अभी हम शुरू कर रहे हैं, तो फटाफट सभी कुमार आने का कष्ट करें। बहुत अच्छा सेशन होने वाला है। जब तक बाकी आते हैं, हम्म, हमारे सामने बैठे हैं <clears throat> तो भाई साहब का मैं थोड़ा सा परिचय देना चाहता हूँ। संदीप भाई 35 वर्षों से भी, मैं समझता हूँ 30-35 वर्षों से ईश्वरीय ज्ञान में हैं। नाइनटीन से एटी सेवन, एटी एट में उन्होंने बाबा का ज्ञान लिया था और 1992 से निरंतर, जब से भोसरी सेवा केंद्र की स्थापना हुई है, निरंतर अलग-अलग प्रोजेक्ट्स में, अलग-अलग मेला में, अलग-अलग प्रदर्शनी में, अलग-अलग स्वोन्नति के लिए वर्कशॉप्स आदि के लिए संदीप भाई निरंतर अग्रसर रहते हैं। ये जो भी हमारी 15 तारीख की भट्टी होती है, 15 अगस्त की, इसका जो डिज़ाइनिंग है, इसका जो टाइटलिंग है, इसके जो वर्कशॉप्स का सीक्वेंस है, ये सभी का श्रेय भाई साहब को जाता है। भाई साहब भी गाइडेंस करते हैं, एक अच्छी थीम लाते हैं, उस थीम के अंतर्गत किस प्रकार के सेशंस रहते हैं, तो बाबा ने उनको बहुत अच्छी प्लानिंग बुद्धि दी है और ये प्लानिंग बुद्धि से बाकी को भी कुमारों को वो डेवलप करते हैं, आगे बढ़ाते हैं। वास्तु का चैलेंज होता है या कुछ भी स्थूल रूप से भी विघ्न आते हैं ब्राह्मण भाई बहनों का सेवा केंद्र को, तो भाई साहब बहुत अच्छा काउंसलिंग करते हैं, बहुत अच्छा मार्गदर्शन देते हैं, जिससे सारी चीज़ें सही हो जाते हैं। हम्म? तो एक प्रकार से भाई साहब को डबल डॉक्टर भी कहे तो हर्जा नहीं। आप देखे होंगे जब भी सूरज भाई आते हैं महाराष्ट्र में, विशेष रूप से Pune में, तो सूरज भाई के अंग संग भाई साहब हमेशा रहते हैं। हम्म? सूरज भाई के साथ पता नहीं कितने सारे भट्टी भाई साहब ने कराए रहेंगे और भाई साहब भी अलग-अलग जगह जाकर भट्टी कराते हैं, कभी बैंगलोर, महाराष्ट्र के कोने-कोने में। तो आज हम बहुत लकी हैं कि भाई साहब हमारे बीच में हैं। भाई साहब एक छोटा सा योग का प्रयोग कराएंगे और साथ ही साथ में कोरोना, हम्म, कोरोना महामारी एक डेढ़ वर्ष से हम सभी जूझ रहे थे, तो उससे हम क्या सीखे और उस सीख को हम कैसे अपनी स्थिति बनाने में, हम्म, योग से उसको परिवर्तन करें, तो भाई साहब उसके ऊपर हमें सभी को मार्गदर्शन देंगे। ओम शांति।
ओम शांति। प्रफुल्ल भाई का बहुत बहुत धन्यवाद। तारीफ थोड़ा ज़्यादा हो गई और आप लोगों का नाश्ता भी नहीं। अच्छा, जब तक सभी आ जाए, एक्चुअल शिक्षा तो बाबा से हमको लेनी है, हम तो महाकाल के स्टूडेंट हैं, है ना। लेकिन सकारात्मक सोच रखना और समस्या को सीढ़ी बनाना ये समझदार के लक्षण है।
सदा सकारात्मक सोच हो और हर समस्या को समस्या को ही लड़े नहीं, ऐसा क्यों हुआ, टाइम नहीं है, पहले बहुत टाइम चला गया, दोनों भी। तो हम कम टाइम में अपना टॉपिक भी कवर करने की कोशिश करेंगे। वैसे दस पॉइंट का सार मैं सोचा था, लेकिन अभी तीन पॉइंट में हम आते हैं। उसके पहले थोड़ी सी नाश्ते के बाद वाली एक्सरसाइज कर लेते हैं। जब हम आपको कहेंगे बाबा कहते हैं, उसको फॉलो करना है, ठीक है? जब हम कहेंगे उसको नहीं करना है। क्लियर है? असं पण नाही, असं पण नाही, काय समजलं नाही। क्लियर है? ओके। बाबा कहते सभी खड़े हो जाए। गुड, बहुत अच्छा। हाँ बसा खाली, thank you. अरे बाप रे, का आज्ञाकारी है। ओके, बाबा कहते बैठ जाइए। हाँ गुड। और एक बार, ये खत्म नहीं हुआ, पूरा होने के बाद बताता हूँ। बाबा कहते दोनों हाथ खड़े करो ऊपर। बाबा कहते दोनों हाथ नीचे कर दो। बाबा कहते फिर से दोनों हाथ खड़े करो। ओके, खाली करा, वेरी गुड। तो नाश्ते के बोझ के बाद भी हम कॉन्शियस में हैं, गुड। उसके लिए बाबा कहते एक बार जोर से ताली बजाइए। ओके, बाबा कहते हैं स्टॉप, रुक जाए। ओके, अब जो हम बोलेंगे उसको फॉलो नहीं करना है, जो हम करेंगे उसको करना है, ठीक है? क्लियर है? ओके, अपने दोनों हाथ ऊपर करो। हाँ ऊपर ऊपर, हाँ very good. Under pressure, under pressure कुछ हो सकता है, अंडर प्रेशर कुछ हो सकता है। ओके, अब अपने दोनों हाथ साइड में कर दो, साइड में, साइड में, जल्दी जल्दी साइड में करो। वेरी गुड, अंडर प्रेशर, हाँ प्रेशर में नहीं आना है। अभी आपका वर्क शॉप भी हो गया है और पेट का भी फुल वर्क हो गया है, हाँ, तो प्रेशर में नहीं आना है। अच्छा, अपने हाथ नीचे कर दो जल्दी, वेरी गुड। बड़ी बड़ी मछलियां जाल में फंस रही हैं। <laughs> ओके, अपने हाथ साइड में कर दो, साइड में, साइड में, हाँ बहुत अच्छा।
पुनः तपस्वियों का गढ़ बन जाए। हमारी ऐसी तपस्या हो, वैसे भी बोलने का चांस मिलने वाला नहीं है। आंखों से सामने वाले की समस्या या प्रश्न के उत्तर दे पाए, ऐसी अवस्था बनाए। और अवस्था, जैसे आज बाबा ने मुरली में कहा, तो अवस्था के लिए, कुमारों के लिए एक बहुत वंडरफुल पॉइंट जो मुझे दीदी से ही मिला था, बड़े दीदी से समझो, बहुत वंडरफुल पॉइंट है। इस पर शायद ही ऐसा तो नहीं कहेंगे, सोचा भी होगा। वो पॉइंट है रूहानियत किसे कहेंगे, रूहानियत माना क्या, और डेफिनेशन नहीं चाहिए, इम्प्लीमेंटेशन चाहिए। थोड़ा अलर्ट होके बैठो, स्ट्रेट। अभी लग रहा है रूहानियत हो रही है, हाँ, और थोड़ा स्ट्रेट। आंखें खुली, आंखें जम जाए, हिले नहीं, चंचलता कम हो। इस प्रयोग का नाम है फ्रीज हो जाना, स्टैचू। रिलैक्स। मन भी स्टैचू हो जाए। एक संकल्प, मैं बाबा के साथ, लेकिन मैं मालिक हूँ, मेरे परमिशन के बिना मेरी आंखें बंद नहीं हो सकती है। आंखें पूरी खुली, कंप्लीट स्टैचू और मन भी स्टैचू। रिलैक्स। ओम शांति।
सो ब्राह्मणों से भी अधिक शक्तिशाली वैल्यूएबल महारथी है सभी, और Pune के आसपास के हैं तो सभी क्या है, क्या कहेंगे? Pune के आसपास के तो क्या है? डिजिटल, डिजिटल बोर्ड बोलते, ई बोर्ड लाइक that ना, ई बोर्ड जो भी, हाँ डिजिटल। तो भगवान का भी तरीका अपडेट होता होगा शिक्षा देने का। पहले तो चौदह साल बिना बोर्ड के समझाया होगा, ऑनवर्ड्स मैं उसमें ज़्यादा नहीं जाऊंगा। तो ये जो ई बोर्ड था ना, एक पीरियड, वो, अ, ये मेरा टॉपिक नहीं है, मतलब मैं, अ, उसमें, अ, कोई भी कंफ्यूजन या इसमें नहीं जा रहा हूँ, क्या था कैसा था, नहीं, ये था एक पेंडेमिक जो भी बोलो, हमको क्या उससे समझना है, क्या बताना चाहते हैं, पीरियड। इसके लिए सिर्फ एक लाइन है जिस पर आपको विचार सागर मंथन करना है, सोचना है। आहट से पहले हमारे अंदर आदतें, अच्छी आदतें जागृत हो जाए। आहट मना भास, परंतु कसा, कुछ तो गलत होने वाला है, हम्म? तो वो आहट से पहले हमारी क्या तैयारी है? गवर्नमेंट तो कर लिया है, ऑक्सीजन प्लांट्स लगा दिए, आमचा प्लांट कुठे आहे? उद्या काय होणार आहे ते आपल्याला समजलं पाहिजे ना। आता स्पिरिचुअलिटी वाइज हमारा ऑक्सीजन प्लांट कहाँ है, क्या क्या हो सकता है। साधन साथ और साधन सारे छूटने वाले हैं। साथ सिर्फ शिव बाबा का रहेगा, बाकी सारे साथ छूटने वाले हैं। और साधन माना ऐसा हो सकता है बिना साधन के साधना या साधक हो सकता है, हमें हो सकता है। एक मिनट के लिए माइक बंद कर दो भाई, देखे बिना साधन के साधना कैसे होती है। अगर माइक बंद हो जाए तो जो मुझे बोलना है आप रिसीव कर पाए बिना बोले।
उसके लिए क्या चाहिए? वो परफेक्ट ट्यूनिंग चाहिए। और हमको अभी तो हम लोग एक दूसरे को थोड़ा जानते हैं, हमको उन लोगों को देना है जिनको कब शायद हमने पहली बार देखा हो। तो आत्मा का वो कनेक्शन रूहानियत के बिना नहीं हो सकता है। तो रूहानियतता को जागृत करते हुए बिना साधन के साधक, क्योंकि अब तक क्या हुआ, किसी को अपना बनाना संसार है, किसी को अपना बनाना संसार है और भगवान का बनाना साधना है। और वो बनाने के लिए बहुत पावरफुल रूहानियतता वाले वाइब्रेशंस चाहिए। मैं रिवर्स से चलता हूँ। पीरियड में ये जो काल था उसने आपने देखा होगा, जिनको बाकी भी बहुत सारे डिसीजेस है उनको अगर ये वायरस अटैक करता है तो ज़्यादा परेशान रहे। भगवान ये कब से कह रहा है, कमी है तो काल बन सकती है, कमी है आत्मा के अंदर, कमी है तो यही काल बन सकती है, यही रास्ता है माया का आने का। फिर हमारे साथ अच्छा आदमी नहीं चाहिए, किसी को साथ रखना अलाउ नहीं है, लेकिन अच्छा अच्छा ही चाहिए। गुण ग्राहकता बहुत जरूरी है। कहते हैं अंत मध्ये सो गते, लेकिन परीक्षाच झाली नाही हो, ॲव्हरेज मार्क घेतले म्हणे, म्हणजे नुसतं अंतमध्ये सो गते नाही काही, अंतपर्यंत आम्ही काय काय काम केलं त्याचं ॲव्हरेज बघणार आहे म्हणे। सिर्फ अंत मते सो गते नहीं चलेगा, हमने अंत तक क्या क्या पुण्य जमा किया है उस पर सारा कुछ है। अंत समय तो चाहिए भी, लेकिन अंत तक भी चाहिए। एक एक कर्म पुण्य कर्म वाला हो। अच्छा, वैक्सीनेशन चलेगा ऐसा कोई कुछ बोल रहे थे, शेयर कर रहे थे। हम लोगों का आत्मा का वैक्सीनेशन क्या है? शरीर है, संभालना है, ओके, बट भाई कहाँ गए, वो बता रहे थे, बहुत वंडरफुल लाइन थी, कोरोना भट्टी है, कुमारों का भट्टी है, कुमारों का भट्टी है ना, ठीक है। तो फिर हमको अभी क्या करना है, आत्मा का एंटीबॉडीज कैसे डेवलप करें? जो कोरोना का पिता, पितामह या कोई दादा भी आ जाए, आने वाला है ना वो, चलो नाम दूसरे होंगे, समस्या तो आएगी, और वो भी बोल के नहीं आएगी, बिना बोली आएगी। अतिथि, जो तिथि देखकर, तिथि बताकर नहीं आता है, तो आएगा। हमारा ऑक्सीजन प्लांट का क्या प्लान है? अगर हमारी मुंह बंद है लेकिन आंख तो खुली है ना, दिव्य दृष्टि है हमारे पास, दूरदृष्टि है, उसको यूज करते हुए साथ और साधन, बिना मोबाइल के जीवन। काहीतरी काय बोलताय भाई, पण असंच आहे। बिना नेट का मोबाइल पहले तो, और फिर बिना मोबाइल का जीवन। साधना बहुत जरूरी है। प्रवचन बहुत हो गए, अभी अनुभव चाहिए, और उसके लिए आत्मा की एंटीबॉडीज डेवलप करने के लिए आत्मा की बेसिक पावरफुल अवस्थाएं जो सात है, ये सात भाइयों ने, सात लोग हैं या किसी ने दो टॉपिक भी लिए हैं, इन्होंने सारे अव्यक्त वाणियों का जो आप लोग कर रहे थे ना सुबह, कुछ कैसा कर रहे थे कुछ तो एक्सरसाइज, वो सब करके उस अवस्था पर अव्यक्त बाप दादा ने क्या क्या बोला है उसका प्रेजेंटेशन बनाया है। प्योरली एक एक अवस्था को अंडरस्टैंड करने के लिए, और वो जरूरी है। वो बेस छूट गया, बरेचसे पैलवानच आजारी पडले हो, फिट होते एकदम, गेले पण। म्हणा मी एक्झरसाईजच्या अपोजमध्ये नाही आहे, तसे तुम्हाला दिसत असेल पोट वाढलं त्यामुळे मी काय फार एक्झरसाईज करतो असंही काही नाही आहे, परंतु नहीं, शरीर, क्योंकि मेरा सिंपल बात ये है, अशरीरी होने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? बोलिए सुशील भाई, सुशील भाई क्या चाहिए अशरीरी होने के लिए? क्या चाहिए? मुरली। हाँ जी, मुरली चाहिए। भाई, भाई साहब बोल रहे हैं शरीर तंदुरुस्त होना चाहिए। शरीर होगा तो अशरीरी होंगे ना, शरीर है ही नहीं, कैसे अशरीरी होंगे? है ही अशरीरी, अब क्या करना है?
हाँ, पहले व्यक्त हो ना, पहले व्यक्त से जाएंगे ना, तो व्यक्त की केयर करनी है, संभाल जरूर हो। तो ये सात अवस्था एक एक भाई आएगा और आपको बहुत अच्छी तरह से, आप सिंपल भाषा में यही है, ये एंटीबॉडीज डेवलप करने की आत्मा की आने वाले किसी भी परिस्थिति से लड़ सके। लड़ना भी शब्द बाबा के हिसाब से प्रॉपर नहीं है, तो क्षत्रिय बन जाएंगे, उसको जीत सके ऐसे। तो ये सात अवस्थाएं बहुत पावरफुल है। आपको सबको चार्ट बना, अ, दिनचर्या तो मिली होगी, कौन सी कौन सी अवस्था है याद है? तुम्ही, अ, हे बघितलं नाही? नहीं मिला, ओके। आने के लिए बेसिक अवस्था के बारे में आप सजेशन ऐसा है कि आप इसके नोट्स भी ले सकते हैं या ये लोग आपको प्रेजेंटेशन भी प्रोवाइड कर सकते हैं। हमको चाहिए कि हम इसका प्लान बनाएं, एक अवस्था सात दिन, तो ये अच्छी तरह से सात दिन में ना पूरा साइकिल हो जाता है। ऐसा कहते हैं अगर आदत बनानी है तो 21 बाय 21 होता है, 21 बार 21 दिन। अगर संस्कार बनाना है तो 108 टाइम्स बाय 108 टाइम्स, मतलब टाइम्स और डे, तो संस्कार बन जाएगा। ओके, तो आपको ये सात अवस्था को समझते हुए आ, किस प्रकार से, अगर आपको कुछ भी कंफ्यूजन है तो बाद में आदरणीय मुकुल भाई आपको बहुत क्लियर कराएंगे। तो आपको क्लियर होना चाहिए, लेकिन हमको क्या करना है, ये अवस्था माना विदेही माना विदेही क्या है, करते कैसे हैं, लक्षण क्या है, पैसे पता चले कि हम उस अवस्था में हैं। अशरीरी माना क्या, डेफिनेशन, सिम्टम्स, बीमारी के लक्षण कि हम उस अवस्था में हैं और कैसे जाए, विधि ऐसे। लेकिन विधि में और अशरीर में क्या अंतर है, ये भी तो आप अच्छी तरह से इन सात अवस्था को अनुभव करते हुए आप ऐसे समझे, ये प्रेजेंटेशन ये जो बता रहे हैं इसको आप ज्ञान न समझते हुए कमेंट्री समझे, नोटबुक के ज़्यादा डायरेक्ट अंदर चला जाए, ठीक है। तो दो मिनट हम पावरफुल योग करेंगे, आप सभी सड़े खड़े होके योग करेंगे, उसके बाद आगे किस विधि से करना है प्रफुल्ल भाई गाइड करेंगे। सभी खड़े हो जाएंगे। Thank you.
हाथ खुले छोड़ दो, हाथ बांधो नहीं, नथिंग ब्लॉकेज कुछ नहीं चाहिए, खुला नीचे कर दो स्ट्रेट। और ट्राई करो दोनों पैर पर बैलेंस प्रॉपर हो। आपके पास दो पैर है भाई, दोनों को यूज़ करो, किसी के साथ अन्याय नहीं करो, एकदम स्ट्रेट। ओके, गर्दन भी बहुत अच्छा। अपने आप को फ्रीज कर दो, स्टैचू, साक्षात्कार हो, लगे ये मूर्ति है, अंदर अवस्था, बाहर वाइब्रेशंस, शांति की मूर्ति, खुशबू फैलाने वाले, अहंकार की बदबू से समाप्त, स्वतंत्र, प्योर प्योरिटी की खुशबू, रूहानियतता की खुशबू। बहुत अच्छा, रिलैक्स, बैठ जाए। Thank you. Om Shanti.
Om Shanti. तो संदीप भाई जी का बहुत बहुत धन्यवाद। हम्म, और मैं समझता हूँ आज की भट्टी का ये एक बहुत अहम पार्ट है कि एंटीबॉडीज़, जैसे उन्होंने शब्द बताया, ऐसे सात एंटीबॉडीज़ हम आज लेकर जाएँगे यहाँ से, जो हमें हमेशा मुक्त करेगा माया से। तो अभी इसका स्वरूप ऐसा रहेगा कि यहाँ पर सात कुमार आएँगे अपना प्रेजेंटेशन करने, और हम्म, सातों अलग-अलग अवस्था है, विदेही अवस्था, फरिश्ता अवस्था, बीज रूप स्थिति। हम्म, तो आप बहुत, हम सब ध्यान से सुनेंगे कि हर अवस्था के अंदर सूक्ष्मता क्या है। हम्म, मोटे रूप में ऐसे लगता है हमें कि सारे अवस्था एक जैसे ही है, या फिर शायद कभी हमने सोचा भी नहीं होगा कि उसके अंदर डिस्टिंक्शन है, और ऐसा भी हो सकता है ज़्यादा डिस्टिंक्शन नहीं भी है, जो भी है हमें एक्सप्लोर करना है। हम्म, तो यहाँ पर आपको पीपीटी या फिर, अ, अ, उनके प्रेजेंटेशन के थ्रू, हम्म, हर प्रेजेंटर यहाँ पे 15 मिनट्स आएँगे, 15 मिनट आएँगे, ऐसे सात कुमार आएँगे और 10 मिनट के आसपास वो थोड़ा सा थियरी बताएँगे, डेफिनेशन, अवस्था क्या है, बाप दादा ने क्या महावाक्य उच्चारे हैं या उनका कुछ अनुभूति, और लास्ट के फिर 5-7 मिनट वो उसकी अनुभूति कराएँगे। हम्म, तो इस प्रकार से स्ट्रक्चर रहेगा। तो हम सभी एक एक अवस्था पे गौर करेंगे, नोट करेंगे, और फिर लास्ट में, अ, जब भी सातों अवस्था कंप्लीट हो जाएँगे, फिर मुकुल भाई उसको डीब्रीफ और करेंगे कि सातों अवस्था के अंदर किस प्रकार से कॉन्ग्रुएंसी है, किस प्रकार से अलग है, जो भी है। और फिर आपके कुछ प्रश्न भी रहेंगे उन सातों अवस्था से लेकर, वो भी फिर आप अंत में मुकुल भाई को पूछ सकते हैं।
तो अगला दो घंटे का इस प्रकार से वर्कशॉप रहेगा। हम्म?